हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope अच्छे होंगे। तो फ्रेंड देखिए, मैंने online sofe ke cover मंगाए थे, पर जब मैंने पार्सल खोल कर देखा तो उसमें इस तरह का फैब्रिक निकला। तो पहले तो मैं डर गई, कहीं मुझे गलत पार्सल तो रिसीव नहीं हुआ है। पर जब मैंने पार्सल को खोल कर देखा तो मुझे उसमें एक कार्ड मिला। उस कार्ड में लिखा था कि जो sofe ke cover हैं वो आपस में जुड़े हुए हैं, उनकी कटिंग करनी पड़ेगी। तो कटिंग किस तरह से करनी है, देखिए जहाँ पर ये लाइन बनी हुई है तो हमें यहीं से इसकी कटिंग करनी है। और इस पर ना हमें सिलाई नहीं करनी है कटिंग करने के बाद, क्योंकि ये कपड़ा खींचने वाला है, धागे नहीं निकलेंगे। ऐसे ही sofe ke cover अच्छे लगेंगे, उसमें लिखा था कार्ड में। तो देखिए इस तरह से इसमें लाइन बनी हुई है, तो जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कटिंग करके हमें निकालना है। तो देखिए इस तरह से इसमें लाइनिंग बनी हुई है। तो दो हमें बड़े पीस मिलेंगे कवर के और चार छोटे। तो इस तरह से देखिए खींचने वाला कपड़ा है, इसके धागे नहीं निकलते हैं, हमें सिलाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें। तो देखिए जहाँ पर ये लाइन है वहीं से हमें इसकी कटिंग करनी है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है कटिंग करके उसको निकालना है। ये ऐसे देखिए, और सिलाई करने की भी इस पर हमें ज़रूरत नहीं है। तो दो मिनट में हमारे sofe ke cover बनकर रेडी हो जाते हैं। तो इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे जहाँ जहाँ ये लाइनिंग है। फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह के हमारे sofe ke cover बने हैं। तो देखिए इस तरह से इसमें डिज़ाइन बना हुआ है ये। हमने सिंगल sofe ke cover की कटिंग कर ली है। अब हम जो डबल सोफ़ा होता है उसके कवर की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने ये दो पीस कटिंग कर लिए हैं। अब देखिए इसके कॉर्नर किस तरह से बनाने हैं। ये यहाँ से हमें इसके कॉर्नर कटिंग करने हैं। ऐसे देखिए, हमें पूरे को कटिंग नहीं करना है, बस यहाँ पर ऐसे कॉर्नर बना देने हैं। ऐसे हम यहाँ पर कॉर्नर बना देंगे।
अब हम ये जो दूसरा कवर है उसके कॉर्नर भी बना लेंगे कटिंग करके ऐसे। तो इस तरह से हमारा झटपट से बिना stitching किए हुए sofe ke cover बनकर तैयार हो गए हैं और बहुत ही सुंदर बने हैं। मैं आपको डालकर दिखाऊंगी अभी सोफे पर कि किस तरह के कवर बने हैं हमारे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। तो इस तरह से ये हमारे छः पीस हैं। अब मैं आपको सोफे पर डालकर दिखाती हूँ। तो देखिए ये हमारा सोफ़ा है। तो इस तरह से हम इस पर डाल लेंगे कवर को। तो जो इसे कवर का जो फैब्रिक है बहुत ही अच्छा है, एकदम सोफे के ऊपर से नीचे गिरेगा नहीं फैब्रिक, तो एकदम चिपक सा जाता है ये फैब्रिक।
फ्रेंड्स इस तरह से देखिए हमारे सोफ़ा कितना सुंदर लग रहा है कवर डालने के बाद। तो इस तरह से हमने 10 मिनट में बिना stitching किए हुए sofe ke cover बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप भी ऑनलाइन इन कवर को मंगाना चाहते हो तो मैं लिंक डाल दूंगी, आप वहां पर जाकर देख सकते हो। मात्र मैंने इन sofe ke cover को थ्री हंड्रेड रुपीज़ में मंगवाया है और इनको बनाना ही बहुत आसान है। तो I hope friends आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो फ्रेंड thank you, bye.